हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे ट्रेडिंग लर्निंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में SWING TRADING की एक ऐसी स्ट्रेटजी आपको बताने वाला हूं जिसे सीखकर आप भी काफी अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात बोल दूं कि SWING TRADING के ऊपर ये मेरे यूट्यूब चैनल पर पहला वीडियो है। आज तक हमने SWING TRADING के ऊपर कोई ऐसा वीडियो ही नहीं बनाया। क्यों नहीं बनाया? क्योंकि हमें आज तक SWING TRADING की कोई ऐसी स्ट्रेटजी ही नहीं मिली थी जिससे अच्छा खासा मार्केट में पैसा बन पाता। लेकिन दोस्तों फाइनली हमें एक ऐसी स्ट्रेटजी का पता लग गया है, एक ऐसी स्ट्रेटजी मिल चुकी है जिससे भैया खूब पैसा बनने वाला है। तो ये स्ट्रेटजी क्या है अभी एकदम प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा, आपको समझाऊंगा, आप भी बोलोगे वाह पंकज भैया ये वीडियो देखकर मजा आ गया। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हाँ, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि वीडियो इतना अच्छा होने वाला है, वीडियो की भावना में आप खो जाने वाले हैं। तो अभी लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आखिरकार SWING TRADING होता क्या है और इसको कौन-कौन से लोग करते हैं और किन लोगों को करना चाहिए। सबसे पहले ये जान लीजिए, छोटा सा एक मिनट का इंट्रो होगा, इसके बाद हम आपको स्ट्रेटजी के बारे में बताएंगे। देखो SWING TRADING का मतलब होता है किसी कंपनी के स्टॉक्स को बाई करना और लगभग दो से तीन महीने तक उसको होल्ड करके रखना और अच्छा खासा प्रॉफिट कर लेना, इसी को बोलते हैं SWING TRADING. और SWING TRADING को ना ज्यादातर बड़े-बड़े कंपनी के स्टॉक्स के मैनेजर लोग मैनेज करते हैं, जो बड़े-बड़े पैसे को, बहुत ज्यादा पैसे को लगाते बड़े-बड़े इन्वेस्टर होते हैं ना, वो SWING TRADING करते हैं। अब क्यों वो करते हैं? क्योंकि उन्हें पता होता है मार्केट में कहाँ पर बाइंग आने वाली है और कहाँ पर सेलिंग आने वाली है। लेकिन हम जैसे बिगिनर लोग को कुछ भी नहीं पता होता है। हम लोग यही जानते हैं कि मार्केट नीचे गिरता है तो वहां पर हमें बाई करना चाहिए ताकि जब मार्केट ऊपर जाए तो प्रॉफिट बने। लेकिन दोस्तों मान लो मार्केट नीचे गिरा है और वहां पर हम किसी शेयर को बाई कर रहे हैं और वहां से ससुरी और गिर गई तो हमारा और ज्यादा नुकसान हो जाएगा ना। लेकिन ये जो मैं स्ट्रेटजी बताने वाला हूं ना, इसमें आपको खुद बताएगा कहाँ पर बाई करना है, कहाँ पर सेल करना है। हम कब बाई करते हैं? जब हमें कोई ऐसा बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न दिखता है कि हाँ यार इस कंपनी के स्टॉक्स में ये पैटर्न बना है तो मार्केट ऊपर जाएगा। लेकिन बिगिनर लोग ये मतलब एकदम कंफर्म नहीं होते क्या सच में ये वही कैंडल स्टिक पैटर्न है। तो एक ऐसे ऐप के बारे में बता दूं जिसमें ये ऐप खुद बताता है कि भैया यहाँ पर ये सिग्नल मिला है, ये कैंडल स्टिक बना है, तो यहाँ से हो सकता है मार्केट ऊपर जाए। और आपको यहाँ पर यह भी बता देगा कि किस किस कंपनी के अंदर ये बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न बने हैं, किस कंपनी के अंदर ये बियरिश कैंडल स्टिक पैटर्न बने हैं।
तो भैया सबसे पहले मैं बता दूं कि ये Angel One ऐप है और ये Angel One का कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। मैं Angel One को खुद पर्सनली यूज करता हूं और Angel One के अंदर ये फीचर आ चुका है जो ऑटोमेटिक बताता है कि कहां पर हैमर बना है, कहां पर ड्रैगन फ्लाई डोजी बना है, कहां पर इन्वर्टेड हैमर बना है, कहां पर शूटिंग स्टार बना है, कहां पर हैंगिंग मैन बना है, सब कुछ बताता है। और ये चीज जानकर कैसे फायदा उठाना है, चलिए मैं आपको लाइव बताता हूं। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूं स्क्रीन के ऊपर और मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन में जो कुछ भी करूंगा आपको यहाँ पर वो चीज दिखेगी। यहाँ पर थोड़ा बड़ा स्क्रीन दिखेगा तो मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो Angel One ऐप है, ठीक है। तो Angel One ऐप को हम खुद यूज करते हैं और अगर आप Angel One को यूज नहीं करते तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Angel One का बिल्कुल फ्री अकाउंट ओपनिंग लिंक मिल जाएगा आपको। तो जल्दी से Angel One में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, बहुत जल्दी ओपन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम Angel One को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी यहाँ पर देख सकते हो Angel One ऐप जो है ओपन हो चुका है और Angel One में ये जो SWING TRADING की STRATEGY है ना, वो यहाँ पर आपको मिलेगी वॉच लिस्ट के सेक्शन पर। तो जो लोग ऑलरेडी Angel One को यूज करते हैं वो इसको देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर वॉच लिस्ट का ऑप्शन है, तो हम वॉच लिस्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे, अभी दोस्तों देखो यहाँ पर Angel One में नया फीचर यहाँ पर लिस्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर जो दिख रहा है डिस्कवर, यहाँ पर लिख रहा है माई वॉच लिस्ट, ठीक है। तो जैसे ही वॉच लिस्ट पर आप क्लिक करे रहोगे तो डिस्कवर पर देखो ऑटोमेटिक नीला नीला बना हुआ है ना। तो यहाँ पर जैसे ही हम इसको स्क्रॉल करेंगे ना तो बहुत सारा कैंडल स्टिक मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ऑटोमेटिक बताएगा कि किस मतलब स्टॉक्स के अंदर कौन सा कैंडल स्टिक बना है, बुलिश है या फिर बियरिश है। तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे बहुत सारे कैंडल स्टिक का नाम इसने दे रखा है कि hanging man, bullish engulfing, bullish harami, morning star, ठीक है। तो ये सारे कैंडल स्टिक है। यहाँ पर देख सकते हो ये सब बुलिश बुलिश लिखा है, तो यानी कि बुलिश है, ठीक है, ये बुलिश है। और यहाँ पर hanging man bearish candle stick होता है। तो अभी बताएंगे कैसे ये काम करता है। तो थोड़ा सा और नीचे करते हैं हम, यहाँ पर देखो इन्वर्टेड हैमर है, थोड़ा सा और नीचे करते हैं हैमर है, ठीक है। थोड़ा सा और नीचे करते हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी है। तो ये सारे कैंडल स्टिक्स हैं। अब आपको पता है भैया कि ड्रैगन फ्लाई डोजी जो होता है बहुत ही बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न होता है। अगर ये सपोर्ट पर बनता है तो यहाँ से मार्केट का रिवर्सल का चांस बहुत रहता है। और ये सपोर्ट पर बनता है। Option trading के अंदर क्या होता है, निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर कि हम मतलब मार्केट नीचे गिरे चाहे ऊपर जाए तभी प्रॉफिट कमाते हैं। मतलब चाहे जिधर जाए मार्केट में, अगर नीचे गिर रहा है तो हम पुट ऑप्शन ले लेते हैं, फिर भी पैसा कमाते हैं।
और लेकिन शेयर में क्या होता है, किसी कंपनी के स्टॉक्स में क्या होता है, मार्केट ऊपर जाता है तभी हम पैसे कमाते हैं, अगर मार्केट नीचे गिरता है तो पैसा लॉस होता है ना। तो हमें केवल बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न को ढूंढना है कि कौन कौन से बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है और किस किस कंपनी के शेयर में बने, किस किस कंपनी के स्टॉक्स में बने। तो वहां पर जब हम बाई करेंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा। और बाद में हम देखते रहेंगे यहाँ पर रोज, मतलब 10 दिन 20 दिन पर चेक करते रहेंगे कि किस कंपनी के स्टॉक्स में बियरिश कैंडलस्टिक बन चुके हैं, यानी कि जिस कंपनी के शेयर में हमने बाई किया हुआ है क्या उस कंपनी के शेयर में कोई बियरिश कैंडलस्टिक पैटर्न तो नहीं बन गई, क्योंकि जब बियरिश बन जाएगा तो मार्केट गिर सकता है। तो जब देखेंगे बियरिश बन जाएगी तो वहां पर हम अपना सेल करेंगे और सेल करने के बाद में निकल जाएंगे। देखो भैया, मैं आपको बाई सेल करने का परमिशन नहीं दे रहा हूँ, ये चीज मैं स्ट्रेटजी जो है वो बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए करके दिखाते हैं। अभी यहाँ पर जैसे देखोगे ड्रैगन फ्लाई डोजी है, तो ड्रैगन फ्लाई डोजी के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद वो कंपनी के अंदर, जिस कंपनी के अंदर ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी रहेगी वो यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर फोनिक्स एलटीडी एक कंपनी है, इस कंपनी के अंदर बता रहा है कि ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी है और इस कंपनी का शेयर जो है वो भी बता दे रहा है कि सोलह सौ बहत्तर रुपए पर ये चल रहा है। तो इसको द फोनिक्स जो है इसके ऊपर भैया हम क्लिक करेंगे, ठीक है, और क्लिक करके इसका हम चार्ट देखेंगे, क्या सच में इसके चार्ट के ऊपर ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी है या फिर ऐसे ही बता रहा है। तो जैसे यहाँ पर देखो चार्ट है, ठीक है, तो चार्ट के ऊपर यहाँ से क्लिक कर दिया। अभी देखोगे यहाँ पर चार्ट बनाए, ये चीज मैं मोबाइल में कर रहा हूँ और यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ से ये जो टूल वगैरह है इसको हम थोड़ा सा हटा देते हैं भैया, ताकि थोड़ा चार्ट बड़ा दिखे, ठीक है। अभी ड्रैगन फ्लाई डोजी ना, थोड़ा सा मैं इसको रोटेट करके दिखाता हूँ कि आखिरकार ड्रैगन फ्लाई डोजी बना कहाँ पर है। तो यहाँ से मोबाइल को रोटेट करते हैं तो ये भी ऑटोमेटिक रोटेट हो जाएगा, ठीक है। देखो भैया रोटेट हो गया, तो थोड़ा स्क्रीन छोटा दिख रहा है, बट यहाँ पर देखिए कि ड्रैगन फ्लाई डोजी बना कहाँ है, ठीक है। ये तो अभी सिंगल डे का चार्ट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक अभी एक दिन का मात्र चार्ट है, तो एक दिन से फर्क थोड़ी ना पड़ता है। SWING TRADING तो एक महीना, दो महीना, तीन महीना तक का होता है, यानी कि आज हम बाई किए हैं, दो महीने तीन महीने बाद बेच रहे हैं, वो SWING TRADING कहलाता है। तो इधर देख सकते हो ये तो एक ही दिन का चार्ट है। तो यहाँ पर ड्रैगन फ्लाई डोजी कहाँ पर बना है, मैं ऐसे करके दिखाता हूं आपको। देखो ऐसे जैसे किया, अभी यहाँ पर एक वॉल्यूम लगा हुआ है इंडिकेटर, तो इसको सबसे पहले हटा देते हैं। ये जो नीचे नीचे वाला है ना, ये वॉल्यूम है, इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हो आज भैया है, यहाँ पर दिखा देते हैं तारीख 6 अक्टूबर है। कहाँ गई भैया, देख सकते हो 6 अक्टूबर है, संडे का दिन है, ठीक है। तो इसको हम ऊपर कर दिए और यहाँ पर 4 तारीख को बता रहा है कि ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी है। ये कौन सी कैंडल है, ड्रैगन फ्लाई डोजी। तो यानी कि दो चार तारीख का ये मार्केट है और सैटरडे संडे दो दिन बंद है, बंद है मार्केट, तो आज छह तारीख है, तो ये सात को खुलेगा, यानी कि एकदम करंट में बताता है कि कौन सा कैंडल स्टिक पैटर्न किस कंपनी में बना है। अब यहाँ पर हमें पता चल गया कि डोजी बनी है, और आपको पता है कि ड्रैगन फ्लाई डोजी जो होती है बहुत बुलिश होती है, इसका कलर मैटर नहीं करता, ये रेड बने चाहे ग्रीन बने भैया बहुत काम करती है, ठीक है। अब इसके कुछ हम स्ट्रेटजी देखते हैं कि ये सपोर्ट पर है या फिर नहीं, क्योंकि ये भी जानना बहुत जरूरी होता है। देखो काफी ज्यादा नीचे गिरा था तो सपोर्ट पर है, थोड़ा सा और ऐसे जूम इन करते हैं तो देखो यहाँ से लगातार ये गिरी है, और कहाँ पर बना है ड्रैगन फ्लाई डोजी, यहाँ पर बना है अभी, ठीक है। तो यहाँ पर और करते हैं, देखो लगातार यहाँ से मार्केट क्या है, गिरी है, और यहाँ पर ड्रैगन फ्लाई डोजी बना है और इसने बता दिया है। तो थोड़ा सा बड़ा करके इसको हम तीन मंथ पर कर लेते हैं, ठीक है। अब जैसे ही तीन मंथ पर किए हम, थोड़ा सा और ऐसे जूम करके आपको दिखा देते हैं क्या है, जितने बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न होते हैं सपोर्ट पर बनने चाहिए और वहां से मार्केट फिर रिवर्स करती है। अभी आप देखोगे भैया, थोड़ा सा और इधर कर लेते हैं हम, तो ये अभी आपको दिखेगा, थोड़ा एडजस्ट कर रहे हैं तो भगाइएगा मत भैया, स्किप मत करिएगा। देखो यहां से गिरा, ऊपर गया, फिर गिरा, ठीक है। तो ये लेवल क्या है, एक सपोर्ट लेवल, ठीक है। यहां पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं, यहां पर देखो ये लाइन क्या है, यहां से इसने यहां तक दिया था, हैमर बनाया था तब ऊपर गया था, ठीक है। देख लो यहाँ पर ये हैमर है, हैमर भी बहुत बुलिश होता है, अभी इसका भी एग्जांपल दिखाएंगे। हैमर बनने के बाद में ऊपर गया था, नीचे गिरा, फिर हैमर बना, ऊपर गया, फिर नीचे गिरा और ड्रैगन फ्लाई डोजी बन गया है। ये भी हैमर का छोटा भाई है, ठीक है, ये आपका ड्रैगन फ्लाई डोजी। और यहाँ पर एकदम साफ देख सकते हो ये ड्रैगन फ्लाई डोजी यहाँ पर बन चुका है। तो ये सपोर्ट के पास में ही बना है और बनने के बाद में यहाँ से देखो मार्केट खींच ले गया है ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो सकता है, मार्केट में रिवर्सल हो सकता है। लेकिन ध्यान रहे भैया, मैं एक सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको एडवाइस नहीं दे रहा हूं, मैं बस एनालिसिस करके दिखा रहा हूं कि SWING TRADING की क्या स्ट्रेटजी होती है। और ये ऑटोमेटिक इस ऐप में बता रहा है कि कहां पर किस कंपनी के शेयर में कौन सा कैंडल स्टिक पैटर्न बना है। तो इस कंपनी का शेयर अभी आप नोट कर लीजिए, हमें लग रहा है कि यहाँ से प्राइस यहाँ पर अभी 200 के पार में जाने वाली है, अभी सॉरी 2000 के पार में जाने वाली है। 1672 चल रहा है ना, तो हमें लग रहा है कुछ ही दिन के अंदर 2000 पार कर जाएगी। तो देखो बाइंग कर, ये मैं बाई करने का नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, मैं बता रहा हूँ एनालिसिस कर रहे हैं, ये मेरा ओपिनियन है, ठीक है। अभी यहाँ पर देखो ये रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस के पास तक यहाँ पर 2000 का पर रेजिस्टेंस है, 2000 के ऊपर भी जा सकती है। तो चार सौ रुपए, साढ़े तीन सौ रुपए के लगभग बढ़ जाएंगे। SWING TRADING में साढ़े तीन सौ बहुत होता है, समझ रहे हो ना, बहुत होता है। तो ये स्ट्रेटजी हमारी काम कर गई। अब दोस्तों यहाँ से हम क्या करेंगे, किसी दूसरे कंपनी के शेयर में चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से इसको सीधा कर देते हैं।
यहां से आ जाते हैं बैक, ठीक है, यहां से हम बैक आ जाते हैं। अभी यहां पर अब दूसरे चीज का एग्जांपल लेते हैं, क्योंकि यहां पर आपको ड्रैगन फ्लाई डोजी मिला था और ड्रैगन फ्लाई डोजी पर हमने क्लिक किया था तो हमें बता दिया कि केवल एक कंपनी के शेयर में ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी है। अच्छा, यहाँ पर हैमर लिखा है, जैसा मैंने बताया कि हैमर का छोटका भयवा है इडोजिया, ठीक है, ड्रैगन फ्लाई डोजी। अब हैमर पर क्लिक करते देखते हैं कितने कंपनी के स्टॉक्स में, कितने कंपनी के शेयर में हैमर बने हैं। तो यहाँ पर भैया हैमर पर क्लिक करते हैं, सॉरी इसमें क्लिक करना है, ये तो स्क्रीन दिखाई दे रहा है आपको समझाने के लिए। तो यहाँ जैसे हैमर है, हैमर के ऊपर क्लिक कर दिया। अब देख सकते हो एक दो तीन चार, चार कंपनी के शेयर में हैमर बने हैं, सॉरी यहाँ पर एक दो तीन चार पांच, पांच कंपनी के शेयर में हैमर बने हैं। किसने बताया? Angel One का ऐप बताया। तो अगर आपके पास Angel One ऐप नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, तो जाकर जल्दी से डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले हम इसमें ही देख लेते हैं, ठीक है, ये जो बारह सौ अठारह रुपए का प्राइस चल रहा है, हम इसी में देख लेते हैं क्या इसमें सचमुच में बना है या फिर वैसे ही दिखा रहा है। तो यहाँ पर हाँ एक चीज और यहाँ पर देख सकते हो, ये जितने भी कंपनियां हैं ये एकदम घटिया कंपनी थोड़ी ना है। यहाँ पर देख सकते हो small cap, small cap, mid cap, small cap, small cap. तो स्मॉल कैप का कुछ है, कुछ मिड कैप का है, और मिड कैप के अंदर हम ट्रेड करते हैं, आपको पता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसी में देख लेते हैं ऊपर वाले में एकदम। तो यहाँ से क्लिक किए, इसके बाद दोस्तों देखो बारह सौ अठारह रुपया इसका प्राइस चल रहा है, ठीक है। तो इसका हमें क्या देखना है, चार्ट, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जैसे चार्ट के ऊपर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर क्या करना है हमें, ऐसे रोटेट, ठीक है, रोटेट कर दिया। यहां पर देखो जैसा कि हमने बताया जितने बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं कहां पर बनते हैं, सपोर्ट पर, और यहां से फिर मार्केट ऊपर जाते हैं। और मैं हर बार एग्जांपल दे देकर आपको बताता हूं ताकि आपको हर चीज समझ में आए। तो यहां से हम ऐसे चार्ट को क्या करते हैं, छोटा, ठीक है, छोटा कर दिया। अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे पता लगाया जाता है, ये चीज तो मैंने बताई है कि देखो यहां से मार्केट ऊपर गई है, ठीक है, यहां से ऊपर गई है, तो ये लेवल हमारे लिए क्या काम किया, सपोर्ट का। अच्छा नीचे गिरी है तो यहां पर देख सकते हो मैं इसी के लेवल में ऐसे लगा देता हूं भैया, ठीक है, यहां पर मैं लगा दिया जहां से ऊपर गया है। ओहो हट गया, हट गया भाई, यहां से, ठीक है, ये एक लाइन मैंने लगा दिया हुआ है। अब देखिए यहां से ऊपर गई है तो ये क्या काम किया, सपोर्ट। फिर नीचे गिरी है, कहां तक गिरी है, सपोर्ट के पास में। और सपोर्ट पर यहां पर क्या बना है, क्या बना है बताइए? हैमर कैंडल स्टिक बनी है। हैमर बनने के बाद मार्केट कहाँ चली गई है? एकदम ऊपर, ठीक है। यानी कि यहां से देखेंगे कितने का प्राइस चल रहा था, यहां से प्राइस चल रहा था ग्यारह सौ इकहत्तर रुपया पर, ठीक है। यहाँ पर ग्यारह सौ इकहत्तर चल रहा था और जब हैमर बना था तो कितना ऊपर गया है, यहां पर ऊपर लेकर चलते हैं भैया, आपको दिखाते हैं, तेरह सौ पंचानवे यानी कि चौदह सौ रुपए के लगभग चला गया था। ग्यारह सौ से चौदह सौ रुपया, बारह तेरह चौदह, तीन सौ रुपया बड़ा नहीं, कितने दिन के अंदर, बहुत कम दिन के अंदर, ठीक है, एक महीने के अंदर में बढ़ गया इतना रुपया, अब आप देख सकते हो। अब दोस्तों यहां से देखेंगे फिर से ससुरा नीचे गिर गया है और कहां तक गिरा है, तो ये जो लाइन है सपोर्ट, यहां तक मैं सपोर्ट लगाकर दिखाता हूं, ये देखो यहीं से ना ऊपर गई है, यहीं से ऊपर गई है, नीचे गिरी है, यहीं से ऊपर गई है। अब फिर से कहां गिरी है, सपोर्ट के पास में। थोड़ा सा मैं इधर पीछे ले लेता हूं, तो सपोर्ट के पास में ये है, ठीक है, और सपोर्ट पर फिर से क्या बन गया है, हैमर। आपको पता है, जूम करके इसको दिखा देता हूं कि हैमर कैसा होता है, हथौड़े के जैसा होता है। थोड़ा सा देख लो, ये है आपका हैमर कैंडल स्टिक। और इसके बनने के बाद में मार्केट में क्या होता है, रिवर्सल बुलिश पैटर्न होता है। अब हैमर बना है तो समझ सकते हो मार्केट यहां से ऊपर जाने का चांस है, बहुत ज्यादा चांस रहता है कि रिवर्सल होगा। फिर से एक बार बोल रहा हूं, मैं नहीं बोल रहा हूं कि भैया इस कंपनी में आप लोग इन्वेस्ट करो या फिर मेरा कोई एडवाइज है, एडवाइज नहीं, बस बता रहे हैं कि इस स्ट्रेटजी का कैसे यूज करना है, कैसे आपको पता है कि किस कंपनी के शेयर में आपको दिखेगा कि हैमर बना है, बुलिश इन्वर्टेड हैमर बना है, ड्रैगन फ्लाई, सब कुछ आपको इस ऐप के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। तो आपने इस चीज को देख लिया भैया। अब यहां से हम बैक करते हैं थोड़ा, ठीक है। अब यहाँ पर एक और ऐप है, सॉरी ये एक और शेयर है यहाँ पर, तो क्या इस पर हम लोग क्लिक करके देख लें क्या हैमर बना या फिर नहीं? तो जी हाँ, इस पर भी एक बार हम देख लेते हैं बना है कि नहीं। ये तेरह सौ पैंसठ रुपए का शेयर है यहाँ पर बता रहा है, और यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे चार्ट के ऊपर। तो अगर आपके पास Angel One है तो देख सकते हो, ठीक है। अब यहां से हम रोटेट कर देते हैं, थोड़ा सा रोटेट कर देते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। अभी देखोगे यहां से कैसे पता चलेगा कहां पर सपोर्ट है कहां पर नहीं है। तो यहां पर ये SWING TRADING है ना, तो SWING TRADING एक महीना अगर हम किसी को खरीद रहे हैं आज, एक महीने बाद बेचे, चाहे दो महीने बाद, चाहे तीन महीने बाद, उसी को तो स्विंग बोलते हैं। अभी देखो, ए भैया तू इधर थोड़ा चला जाओ, हाँ मर्दे चला गया। अब ये चीज देखिए, सपोर्ट कहाँ है, यहां पर क्या बना था, जैसे यहां से नीचे गिरा था, ये कौन सा कैंडल स्टिक है, थोड़ा जूम कर दे भैया, ये देखिए थोड़ा जूम कर दे रहे हैं। ये देखिए ये कौन सा कैंडल स्टिक है, ये भी हैमर था, हैमर बना था तो मार्केट ऊपर चला गया था। थोड़ा आप छोटा कर देते हैं, हैमर बना था तो मार्केट यहाँ से हैमर बनने के बाद में कहाँ चला गया था, ऊपर। और ये क्या बना था, अभी इसका भी ये इन्वर्टेड हैमर जैसा लग रहा है, उल्टा हथौड़ा, लेकिन उल्टा हथौड़ा कहाँ पर बनता है तब काम करता है सपोर्ट पर। ये कहाँ पर बना है, रेजिस्टेंस पर बना है, तो ये उसके उल्टा काम करेगा। अभी आपको दिखाएंगे, ठीक है। यहां से अभी मैं एक चीज जो दिखाने वाला हूं, समझाने वाला हूं, तो देखिए यहां पर ये ऊपर यहां से गया है तो ये क्या काम किया, सपोर्ट का काम। यहां पर अभी हम ऐसे लगा देते हैं भैया, देखो ये रेड वाले पुछिया पर हम लगा देते हैं इसको, ये एक लाइन यहां से गई है, ठीक है। अब ये सपोर्ट का काम किया, रेजिस्टेंस लिया, नीचे गिरा, अब कहां तक आया है, तो यहां पर थोड़ा जूम कर दें, ठीक है। तो यहां पर कहां तक आया है भैया, सपोर्ट के पास तक आया है। और सपोर्ट पर कौन सा कैंडल स्टिक पैटर्न बना है, तो हैमर बना है। थोड़ा जूम करके इसको दिखा देते हैं हैमर को। देखो यहाँ पर कौन सा कैंडल स्टिक है, हैमर। और हैमर का कलर मैटर नहीं करता है, हैमर ग्रीन भी होता है, रेड भी होता है, कलर मैटर नहीं करता, बस मैटर ये करता है कि हैमर कहां पर बना है, सपोर्ट पर या फिर रेजिस्टेंस पर। तो सपोर्ट पर बनता है तब मार्केट का ऊपर जाने का चांस रहता है, और रेजिस्टेंस पर बनता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सपोर्ट पर बना है, तो इस कंपनी का जो शेयर है अभी तेरह सौ पैंसठ रुपए पर चल रहा है ना, यहां से मैं बता सकता हूं कहां तक जा सकता है, लेकिन कोई रिकमेंडेशन नहीं है भैया। तो देखो तेरह सौ पैंसठ पर चल रहा है ना, तो तेरह सौ पैंसठ से ये अभी सत्रह सौ रुपए के ऊपर तक जा सकता है, यानी कि तेरह चार सत्रह साढ़े तीन सौ रुपए इस कंपनी के शेयर में भी बढ़ सकते हैं विद इन वन मंथ। एक महीने के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है इस कंपनी का जो शेयर है वो बढ़ जाएगा। लेकिन भैया ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बार बार बोलूंगा, क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ। हाँ, थोड़ा अच्छा एनालिसिस जरूर कर लेता हूँ, आप लोगों को सिखा दे रहा हूँ, लेकिन मैं भैया सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ और मैं किसी को सलाह नहीं देता कि आप बाई करो सेल करो, क्योंकि आपके प्रॉफिट और लॉस से मेरा मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं है। प्रॉफिट होगा तो भैया आपका होगा, लॉस होगा तो आपका होगा। लेकिन मैं यहाँ पर सिखाता हूँ कि रिसर्च कैसे किया जाता है, एनालिसिस किसमें किया जाता है, क्योंकि आप अभी मंडी में जाओगे ना तो टमाटर बीस रुपए किलो कोई देगा, उसके बाजू वाला अठारह रुपये में देगा, तो आप नहीं लोगे बीस रुपए वाले से, चले जाते हो अठारह रुपए वाले के पास में। लेकिन कम आप शेयर मार्केट में जब पैसे लगाते हो, आप ट्रेडिंग में जब पैसे लगाते हो तो देखते नहीं, थोड़ा सा एनालिसिस नहीं करते, जो मन में आया उसी कंपनी का शेयर उठा लेते हो, बाई कर लेते हो। तो थोड़ा एनालिसिस किया करो, इसलिए मैं ये एग्जांपल दे देकर सिखा रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक नहीं किया अगर से भैया जरूर लाइक कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है ऐसे वीडियो बनाने में, खूब चिल्लाना पड़ता है। चलिए अभी हम दूसरे कंपनी का यहाँ से कोई एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो एक हमने भैया आपको ड्रैगन फ्लाई डोजी का एग्जाम्पल दे दिया, एक हमने हैमर का दे दिया। अब एक और वीडियो आपको दिखाते हैं, एक और का एग्जाम्पल दे देते हैं इन्वर्टेड हैमर का।
ठीक है, इन्वर्टेड हैमर भी बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न होता है। अगर आप लोग कहोगे कि पंकज भैया जितने भी बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न है, जितने भी बियरिश कैंडल स्टिक पैटर्न है, एक सेपरेट वीडियो बनाइए, तो माँ कसम जरूर वीडियो आप लोग के लिए बना कर दूंगा, ठीक है। बस आप लोग कमेंट करिए कि हाँ भाई पंकज भैया कैंडल स्टिक के ऊपर वीडियो चाहिए प्रॉपर ढंग से, मैं जरूर दूंगा आपको। तो चलिए इन्वर्टेड हैमरवा को देख लेते हैं। यहाँ से है भैया इन्वर्टेड हैमरवा, ठीक है। अब इन्वर्टेड हैमर किस कंपनी के शेयर में बने कैसे पता चला? जैसे क्लिक किए यहाँ पर दो कंपनी आ गई, ठीक है। एक है इंडस बैंक, एक है एमएफएसएल, ठीक है। तो इंडस बैंक का आपने नाम सुना होगा। एक कंपनी का शेयर है तेरह सौ बयासी, एक का है ग्यारह सौ साठ। तो हम इसको ले या फिर इसको ले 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 इंडस बैंक, थोड़ा नामी आपको लग रहा है क्योंकि ये लार्ज कैप का है, ये मिड कैप का है और मिड कैप भी काफी नामी है। तो चलो ऊपरे वालों को ले लेते हैं जो ग्यारह सौ साठ रुपया है। तो दोस्तों अब हम इस एमएफएसएल जो है इसी के ऊपर यहाँ से क्लिक करते हैं और जैसे ही हमने क्लिक किया देखो यहाँ पर चार्ट आ गया है और यहाँ पर इसका प्राइस अच्छे से दिखा रहा है कि ग्यारह सौ साठ रुपया चल रहा है। तो चार्ट को देखकर प्रिडिक्ट जरूर करना। तो यहाँ पर जैसे चार्ट है यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ से थोड़ा रोटेट कर देते हैं मोबाइलिया को। और हाँ, ये आपके मोबाइल एप्लीकेशन में ही मिलेगा। तो Angel One का मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। डीमेट अकाउंट खोलने में क्या जाता है, ट्रेड करो, इन्वेस्ट करो या फिर मत करो, बट एनालिसिस करना तो सीख जाओगे अगर डीमेट अकाउंट खोल ले रहे हो, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में है, फ्री में खुल रहा है, खोल लीजिए। अभी यहाँ से हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा रोटेट करते हैं ताकि चार्टवा बड़वार दिखे। तो चार्ट यहाँ पर देखो रोटेट हो चुका है। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, ऐसे कर देते हैं भैया इसको। अब यहाँ पर आप देखोगे ना, ये लगातार मार्केट ऊपर जा रही है। और किसी भी शेयर का एक खासियत होता है कि जो भी शेयर अपने ऑल टाइम हाई पर पहुंचती है, ये कंपनी का शेयर कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस बना बना कर नहीं जा रहा है, यहां से एक ट्रेंड लाइन जा रही है। क्या एक ट्रेंड लाइन जा रही है, ठीक है। और ये अपने ऑल टाइम हाई के पास में पहुंची है, तो बहुत ज्यादा चांस है कि यहां से ये ऊपर जा सकती है। और यहां से मैं आपको दिखा देता हूं ये कौन सा कैंडल स्टिक है भैया, बुलिश है, ठीक है, बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न है और ट्रेंड लाइन में जा रही है, सपोर्ट पर नहीं है बट ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पर है। अब देख सकते हो इन्वर्टेड हैमर, हमने बताया था ना कि इसके पहले इन्वर्टेड हैमर उल्टा हथौड़ा के जैसा होता है, यानी कि जो हमारा हैमर होता है उसके बिल्कुल अपोजिट होता है, इसलिए इसका नाम होता है इन्वर्टेड हैमर। बट अगर ये सपोर्ट पर बना तो भैया बुलिश का काम करेगा, अगर ये रेजिस्टेंस पर बनता है तो बियरिश का काम करता है। अभी देख सकते हो ये ऑल टाइम हाई के पास में ग्यारह सौ साठ रुपया प्राइस चल रहा है ना। अब मुझे ऐसा लग रहा है, मेरा ऐसा ओपिनियन है, ये मेरा रिसर्च है, मेरा एनालिसिस है कि ये जो इसका ऑल टाइम हाई था, अभी ऑल टाइम हाई कितने पर है इसका, तो यहाँ पर बारह सौ पंद्रह रुपए के पास में है, यानी कि यहाँ से चालीस दस पचास, ठीक है, पचास रुपये ये नीचे गिरा है और लग रहा है कि अब यहाँ से ये फिर अपने ऑल टाइम हाई जो इसका है, यहाँ पर ये कैंडल स्टिक का ऑल टाइम जो हाई का शैडो दिख रहा है, इसके भी ऊपर निकल सकती है। तो लगभग ये 300-400 रुपया और बढ़ने वाला है विद इन वन मंथ के अंदर, मुझे ऐसा लग रहा है, मेरा ओपिनियन है भैया, हम ऐसे ही एनालिसिस करते हैं। कल हमने इस स्ट्रेटजी को देखा था और इसके ऊपर जम कर एकदम एनालिसिस किया, सारी एनालिसिस मेरी सही पाई गई, ठीक है। तो यहाँ से अभी आपने देख लिया कि इन्वर्टेड हैमर बना है। तो ऐसे सब में मैं एग्जांपल दे देकर नहीं बताऊंगा भैया, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा, मजा नहीं आएगा। तो आप लोग डीमेट अकाउंट खोलकर, अगर है आपका Angel One में तो रिसर्च ऐसे कीजिए, अगर नहीं है भैया ना तो डीमेट अकाउंट खोल लीजिए सीखने के लिए यहाँ पर, ठीक है। अब हमने बुलिश का तो तीन एग्जांपल देख लिया, क्योंकि हमने ड्रैगन फ्लाई डोजी का भी देख लिया, हमने हैमर का भी देख लिया, हमने इन्वर्टेड हैमर का भी देख लिया। अब हमें देखना है बियरिश वालों का कि किस कंपनी का शेयर गिर सकता है, क्योंकि अगर मान लो हमें पता चल गया कि यहां से अच्छा खासा बाइंग आ सकती है, हम बाई तो कर लिए, बट ये तो भी पता होना चाहिए कहां से शेयर नीचे गिरेगा। पता चला ये पता ही नहीं कहां पर हमें बेचना है, हम बाई करने का तो कर लिए, तो सर ऊपर गई, प्रॉफिट दिखा दिया हमको पचास हजार रुपया, और आप प्रॉफिट को बुके ना करें फिर से नीचे गिरकर पचास हजार लॉस दिखा दिया, तो वहां पर मुंह ऐसे ऐसे बन जाएगा ना। तो ये चीज नहीं करना है, ठीक है, सारी चीजें जाननी है, ठीक है। अभी यहाँ पर बना है शूटिंग स्टार, हैंगिंग मैन, ठीक है, और ये दो के दोनों कैंडल स्टिक क्या होते हैं, बियरिश। और यहाँ पर बुलिश इनगल्फिंग है, बुलिश हरामी है, मॉर्निंग स्टार है। तो इसमें कुछ कुछ ना बुलिश वाले कैंडलवा को ढकेल दिया है ताकि बिगिनर लोग अगर नहीं जानते तो लॉस हो जाए, लॉस हो जाए। तो मैं किस लिए हूं भैया, आपको सिखाने के लिए ना। अगर आप लोग कहोगे कि जितने बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न है, जितने बेरिश कैंडल स्टिक पैटर्न है, एकदम सेपरेट वीडियो बनाइए, तो हंड्रेड परसेंट जरूर बनाऊंगा, बस कमेंट करके बताइए आप लोग, ठीक है। तो सबसे पहले हम शूटिंग स्टार का एग्जांपल देंगे, ठीक है, कि कितने शेयर के अंदर शूटिंग स्टार बनी है। तो यहां पर भैया जैसे शूटिंग स्टार के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है, तो शूटिंग स्टार केवल एक कंपनी के अंदर बनी है, स्मॉल कैप की ये कंपनी है, ठीक है। कितने की है भैया, छप्पन सौ सोलह रुपए की। तो बड़ा महंगा शेयर है हमारे हिसाब से, क्योंकि अभी बिगिनर के पास में उतना पैसा तो होता नहीं है कि इस इन सब कंपनियों का शेयर खरीदे, ठीक है। और भाई बढ़िया कंपनी होगी हमें लग रहा है, तो टच करके देखते हैं एक बार ना इस पर। तो यहाँ पर देखते हैं, टच किए, ठीक है, और यहाँ पर आ गया देखो चार्ट, ठीक है। तो एक बार चार्ट के ऊपर क्लिक कर दिए, मैं क्लिक कर रहा हूं इसमें, आपको टच करके ऐसे दिखा रहा हूं ताकि आप लोग समझो कि हाँ कहां पर मैं टच करूं। अब पता चला हम इसमें टच कर दिए, इस पर टच ना किए, आप लोग समझे नहीं पा रहे हैं, तो यहाँ से थोड़ा रोटेट कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने चार्ट को एकदम रोटेट अच्छे से कर दिया हुआ है, और यहाँ पर देख सकते हो ये है शूटिंग स्टार कैंडल स्टिक।
और शूटिंग स्टार जो कैंडल स्टिक होता है भैया, ये बड़ा ही बियरिश होता है और ये रेजिस्टेंस पर बनता है, यानी कि एकदम ऊपर बनता है, बनने के बाद में मार्केट वहां से गिरने का काम करता है, ठीक है। तो इसका भी कलर मैटर नहीं करता, ये ग्रीन भी हो सकता है, रेड भी हो सकता है। जैसा कि यहां पर देख सकते हैं ये ग्रीन वाला बना है। ऐसा मत समझिएगा कि अरे अभी आपने पंकज भैया बताया था कि इन्वर्टेड हैमर है, ये जस्ट इन्वर्टेड हैमर का अपोजिट होता है, ठीक है। इन्वर्टेड हैमर सपोर्ट पर बनता है, बट ये जो आपका शूटिंग स्टार है ये एकदम रेजिस्टेंस पर बनता है। ऐसा मत समझिए कि हुआ रेजिस्टेंस है, ये भैया यहां से लेकर यहां तक देखेंगे ना, थोड़े से तो चटवा है, यहाँ पर ये रेजिस्टेंस पर बना है। कैसे पता करना है, तो यहां से अभी ऐसे आपको जूम करना है, ठीक है। ऐसे क्या करना है, ऐसे करना है। अब जैसे आप ऐसे थोड़ा एडजस्ट करोगे, थोड़ा सा मैं इधर कर देता हूं ताकि आपको समझ में आए, तो इसका आपको रेजिस्टेंस कहां पर दिख रहा है कि यार रेजिस्टेंस तो इधर है, इधर सॉरी सब रेजिस्टेंस पर यहाँ पर बना है, ठीक है। इसका सपोर्ट देखना है क्योंकि रेजिस्टेंस पर से जब गिरता है सपोर्ट के पास में गिरता है ना, तो यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, और एक बार यहाँ से गिरा तो यहाँ पर सपोर्ट है, तो सपोर्ट इसका काफी ज्यादा नीचे है। अभी कितने का शेयर चल रहा है, छप्पन सौ सोलह रुपए का शेयर चल रहा है, ठीक है। और ऑल टाइम हाई पर नहीं कि ये ऊपर जा सकते हैं, ऑल टाइम हाई से यहाँ नीचे गिर गया है। ऑल टाइम हाई इसका कितने पर था, छह हजार पांच सौ के लगभग, अभी कितना है पांच हजार छह सौ, यानी कि हजार रुपए के लगभग, नौ सौ रुपए के लगभग इसने गिर चुका है। तो ऑल टाइम हाई पर तो है नहीं कि यहाँ से ऊपर जाएगा, ठीक है। अब कहां तक गिर सकता है, तो यहाँ पर जहां पर सपोर्ट होगा पहले तो वहां तक गिर सकता है। तो पहला जो सपोर्ट इसका हमको दिख रहा है, पहला सपोर्ट इसका चार हजार पांच सौ पंद्रह रुपए के लगभग में, यानी कि छप्पन सौ से गिर कर ही पंद्रह सौ रुपए के लगभग तक आ सकता है। ऐसा मेरा ओपिनियन है भैया, आपको बाई सेल करने के लिए नहीं बोल रहा हूं। पैंतालीस सौ पंद्रह रुपए तक ये आ सकता है। और एक वीडियो यहाँ पर आपको एक रजिस्टर सपोर्ट और दिखा रहे हैं। दूसरा सपोर्ट जो इसका हमें दिख रहा है चार हजार पैंतालीस, सॉरी यहाँ से कहाँ है भैया, चार हजार पचपन के पास में, यानी कि और ज्यादा गिर सकता है, एक सपोर्ट से दूसरे सपोर्ट के पास तक गिर सकता है। यानी कि पहला सपोर्ट तो यहाँ पर था, ठीक है, और दूसरा सपोर्ट यहाँ पर है। तो अगर ये गिरेगा छप्पन सौ से और चार हजार आएगा तो पंद्रह सौ रुपया गिर सकता है। तो हमें ऐसा नहीं कि भैया अगर आप इस कंपनी का शेयर बाई किए सेल कर दो, हम कुछ भी नहीं बोल रहे, बाई सेल करने के लिए नहीं बोल रहे, बट अगर आप किसी कंपनी के शेयर में बाई कर रहे हो तो आप देखना सीखिए कहां पर शूटिंग स्टार बनाए कि हमें सेल करके निकल जाना चाहिए। वो कौन बता रहा है, वो Angel One का ये ऐप बता रहा है। ये बाई सेल करने के लिए आपको नहीं बता रही ये ऐप, बस बता रहा है कि कम से कम आप सीख तो लो। तो यहाँ पर देखिए मैं जूम कर दे रहा हूं भैया, मैं जूम कर दे रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये एकदम इन्वर्टेड हैमर के जैसा है, बट ये है शूटिंग स्टार। क्यों? क्योंकि ये बना है आपके रेजिस्टेंस पर, यहां से सपोर्ट काफी नीचे है, गिर सकता है। तो I hope आपको ये चीजें अभी समझ में आई होगी। अब हम दूसरा एग्जांपल पकड़ेंगे, जल्दी जल्दी चलेंगे, ठीक है। तो ये शूटिंग स्टार तो केवल एक कंपनी के शेयर में अभी आपको दिखा, ठीक है।
अब हम और एग्जांपल आपको दिखाते हैं। यहाँ पर भैया ऊपर खसक गए लोग, यहाँ पर देखेंगे बियरिश हरामी, ये ये भी भैया आपका बियरिश कैंडल स्टिक पैटर्न है, जो ऐसे तोनिया फूला रहता है, ठीक है, उस कैंडल स्टिक का। तो ये चीज आपको अभी दिखाएंगे। यहाँ पर एक चीज और दिखा देते हैं, हैंगिंग मैन। हैंगिंग मैन को आप पता है हैंगिंग मैन किसे बोलते हैं? जो मानिए ऐसे मर जाता है, फांसी लग जाता है, तो उसको बोलते हैं हैंगिंग, यानी कि मर गया वो, फांसी लगा लिया। तो ये उस तरह का कैंडल स्टिक होता है, अभी दिखाएंगे हैंगिंग मैन को। और ये कैसा होता है, एकदम जो सपोर्ट होता है हमारा हैमर होता है, यही हैमर अगर रेजिस्टेंस पर बन गया तो उसको बोलते हैं हैंगिंग मैन, ठीक है। अभी दिखाते हैं आपको कहाँ गए लो हैंगिंग मैन, वहां यहाँ है ना, यहाँ पर क्लिक कर दे रहे हैं। हैंगिंग मैन अभी तक किसी कैंडल स्टिक में, मतलब किसी कंपनी के शेयर में नहीं बना, ये बता रहा है, ठीक है। हम सोचे नेटवर्क चली गई का हो, नहीं, ऐसा बात नहीं है। हैंगिंग मैन अभी किसी कंपनी के शेयर में नहीं बना है, तो जब बनेगा ये बता देगा कि किस में बना है। तो दोस्तों अभी आपने देखा कि ये इतना आसानी से बता दे रहा है कि किस कंपनी के शेयर में आपका हैमर बना है या फिर शूटिंग स्टार बना है। मतलब आप ये सारी चीजें जानकर अगर एनालिसिस कर ले रहे हो, दो महीना तीन महीना अच्छे से सीख जा रहे हो ना, उसके बाद SWING TRADING में तो बहुत ही पैसा बनेगा। तो सीखिए पहले, पहले बाई सेल करने के चक्कर में काहे पड़ते हो, पहले सीखिए। आपको पता है डॉक्टर बनने के लिए दस दस साल पढ़ाई करना पड़ता है, मास्टर बनने के लिए आठ आठ साल पढ़ाई करना पड़ता है। तो क्या ट्रेडिंग से पैसे कमाने के लिए भैया आप तीन चार महीना लर्निंग नहीं कर सकते? अगर लर्निंग नहीं करोगे तो अर्निंग नहीं होगा आपका। तो I hope दोस्तों आप सभी लोगों को ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा, और हाँ अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं ऐसे ही एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।